नमस्का दोस्तों मैं हूँ रागविंद्र स्वागत है आप सभी का इन खवर पे 40 दीन के भीता रीव बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार अर्विंद केजरिवाल से दूसरी बार मुलाकात करने के लिए पहुँच गये और विपक्षी एक्ता की बातचीत भी हुई विपक्षी एक्ता के साथ जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया उसके बाद केंद्र सरकार ने अध्यादा देश लाकर जो है सुप्रीम कोर्ट के आदेश को रोग भी दिया अब उसको लेकर भी इसमें चर्चा हुई और राजनीत भी गर्मा रही है यहां पर नितिश कुमार ने कहा कि जिस तरीके से केंद्र सरकार दिल्ली सरकार के उपर यानि कि अर्विंद के जिरिवाल के उपर प्रतार्णा दे रही है उसके अमलों समर्थन में आये हैं यानि कि अर्विंद के जिरिवाल के समर्थन में आ सुप्रिम कोर्ट का फैसला हुआ बहुत अच्छा लगा और हम लोग तो देखते ही रहे अब उसके बाद जो कुछ भी करने की कोशिस हो रही है के अंदर सरकार के द्वारा यह तो एक बिशितर बात है अब आप ज़रा समिधान को देख लीजिए क्या अधिकार है जब गर्म सारे देश में सब लोग एकजुट हों ताकि यह लोग सम्भीधान का वी और कीसी बीचीज का अपने ठंग से जो इधर से उधर कर रहे और किस तरह का महौल बन रहा है अब दिल्ली में इनको लोगों ने किस तरह से बहमत दिया है और किस तरह से सब-स सब लोग साथ है और हम लोग इस बात को मानते हैं कि काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और उसकाद सुप्रिम कोट का भी फैसला हो जायए तो राज सरकार को जो अधिकार है काम करने का उसका काम को रोक दिया जाएगा यह सब तो बहुत ही आश्च चर्ज का भी से तो यह हम लोग तो बिल्कुल इनके साथ है और जो कुछ भी है हम लोग जो आगे भी जो मिटिंग करेगे जो हम लोग कोशिस कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा विपक्षी पार्टियां एक जुट हो जाएं और मिल करके हम लोग पूरे देश में अभियान चलाएं हराजी में अभियान चलाएं कि सब कुछ कानूं का पालन होना चाहिए आपस में सब इस तरह की कोई बात होगा हुए और यह जो कह रहे हैं बिलकुल ठीक कर रहे इनके साथ, उनके साथ हम लोग है। पूरे तोर पर हम लोग कहा है। आप सब ने सुना कि नितीष कुमार्ण ने क्या कुछ कहा है कि इस तरीके से वो इन सब चीजों की बात करते हुए भी एक बात साफ साफ करहे हैं कि हम चाहरें कि सारे Dalek हो विपक्ची एकता बने अगर विपक्ची एकता बनेगी तब ही केंदर सरकार यानि की बीजेपी को हम लोग सप्ता से हटा पाएंगे और केंदर सरकार जिस तरीके से परिशान कर रही है काफी विचीत रही है इसको लेकर फिर इसके बार बिहार के डिप्टी सीम तेजस्वी यादों भी बहुत कुछ बोले जरा सुनिये कि तेजस्वी यादों क्या कुछ बोले हैं यह सारी बातें माने मुख्मंत्री जी ने स्पश रूप से कही दिया है आज की मुलकात खास तोर पर इसलिए है कि जो लोक्तंत्र है लोक्तंत्र में चुनीवी सरकार को जो अधिकार मिले हैं और जिस प्रकार से जो नॉन बीजेपी स्टेट में जिनकी भी गवर्मेंट है ब जो परिशानी अर्विन केजवाल जी जहेल रहे हैं हम यहां पूरी तरीके से इनको समर्थन देने आए हैं कि इनके साथ अन्याय कर रही है केंद्र की सरकार और जब सुप्रीम कोड का जब जज्जमेंट आ गया तो सारी चीज़े स्पस्ट हो गए तो कुछ कहने वाली किया जा रहा है या और दूसरे राज्यों में जिस प्रकार से केंद्र भेस दभाव कर रहे हैं उन राज्यों के साथ तो यह कहीं से भी नैपून नहीं है लोगतंत पर इसाव दिखाता गी खतरा है यह लोग सन्विधान को बदलना चाहते हैं जो हरकिस हम लोग मिल करके हो करने कि एक बात से पूरी तरीके से हम लोग विश्वास के साथ कह सकते हैं जित्रा भी अर्विद के जिवाल जी को सताएंगे टंग करेंगे यह उतने ही मजबूत होंगे और मैं पूर्ड विश्वास के साथ कह सकता हूं कि बीजेपी कभी भी डिल्ली में वापसी नहीं करेगी तो हम लोग सब लोग इनके समर्थन में हैं और सब लोग मिलकर के हम लोग देशित के लिए काम करें गया आप समनी सुना कि तेजस्वी यादोद्वरा क्या कुछ कहा गया है नितीश कुमार जिस तरीके से विपक्षी एक्ता बनाने में लगे हुए हैं अब आप खुदी सोचिए कि जिस तरीके से कांग्रेस के राहूल गांद जी थोड़ा सा किनारा कस्ता हुआ नजर आती हैं जब उनके दोरा कहा जाता है कि कांग्रेस करनाटक में तो जीत गई लेकिन जहां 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 जो छेत्रिय दल जो है मजबूत है वहाँ पे वो दल ही लड़े इस तरीके से अगर आगे का प्लान बनाया जाए तब तो हम साथ देंगे लेकिन अगर कांग्रेस ये सोचे कि विपक्छी एक्ता बने हम सब साथ आए और कांग्रेस और जो है टीमसी मिलकर बंगाल में चुनाओ लड़े तो बिपक्छी एक्ता बनाना इतना असान भी नहीं है अब ये देखना होगा कि आने वाले समय में किस तरीके से ये सारे बिपक्छी दल क्या एक साथ मंच पर नजर आते हैं और मंच पर नजर आ भी गए तो ये क्या बिपक्छी एक्ता पूंड़ रूप से बन पाएगी या फिर चुनाव आते आते सब भिखर जाएंगे इदर उदर आप सब कीज़ पर क्या राय है आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए